नमस्का भारत वर्ष के प्रवध दीर्थ स्थानों की याध्या में आपका स्वाज़त है आज हम उन अग्वत मंदिरों का दर्शन करने जा रहे हैं जिनका निर्मान आज से सद्यों की तो आएए इस यात्रा का प्रावन मानगरी मुंबई से करते हैं पूरे देश से यहां लोग आते हैं और ये नगरी पिसी को नाराज नहीं करती गेटवेय ओफ इंडिया भारत का ये प्रवेश्टवार इस समंत्र के टट पर सौ से भी ज्यादा सादों से खड़ा है यहां के जो प्रमुक मंदिर हैं उनमें से एक है श्री गणिश जी का श्री सिभ्धी विनायत मंदिर तो पहले दर्शन करते हैं श्री गणिश जी के और दर्शन करने के साथ ही साथ ले लेते हैं गणपती बापा का आशिरवाद भी इस मंदिर का निर्मान शुमती देवबाई पार्टिल ने 16 नवंबर सन 1801 में करवाया था यह मंदिर और यह देवता यहां आने वाले किसी भी शद्धाल को निराश नहीं करते और सब की मनों कामना पूरी करते हैं मुंबई से अब सीधे चलते हैं गुजराद भगवान श्री प्रशन का ये प्राचीन द्वार का भीश मंदिर दो हजार वर्षों से अधिक समय से यहां बसा हुआ है माननता ये है कि द्वार का लगरी में भगवान श्री क्रिश्न का निवास ठीक इसी स्थान पर हुआ करता था गुंती नदी के किनारे पसे इस मंदिर के दो द्वार हैं मुक्ष द्वार और स्वर्ग द्वार चार धामों में से एक है ये द्वार अधिश मंदिर हर साम जहां क्रिश्म जन्म का उच्छप बड़े धूम धाम से मनाया जाता है अब हमारी याद्रा नर्मदा के उस पार उत्तर दिशाने होगी हम वारानसी नगरी से होते हुए दर्शन करने जाएंगे चार धामों में से एक और धाम श्रीक केदारनाथ जी के केदारनाथ श्रीक का मंदर है इसे खुद बांड़ों ने बसाया था ऐसा माना जाता है आज का जो मंदर है उसकी रचनाम बारा सौ साल पुरानी है इस मंदर के द्वार हर साल केवल अक्षे प्रितिया से कार्तिक पूर्णिमा तक यानि लगभग छे महीने खुले रहते हैं हिमाले के गरवाल प्षेत्र की पहाड़ियों में बसा बद्रीनाथ जी का मंदर भी लगभग तीन हजार वर्ष पुराना है भगवान विश्व के इस मंदर का उलेक महा भारत भागवद पुरान पद्म पुरान इन सभी गंधों में पाया जाता है तो आएए दर्शन करते हैं श्री पद्रीनाथ जी के सद्याओं से लाखों करोरों लोग आशाड़िये कादशी के दिन भगवान विठ्थल के दर्शन के लिए महराष्ट्र के पंधर को पांचते हैं भगवान विठ्थल की इस वारी को कौन नहीं जाता है 800 साल पुराना ये मंदिर भक्त पुंडलिक की बाक्तिका प्रमान भी है और महराष्ट की संत परंपरा का आधार भी महराष्ट से अब सीदे चलते हैं जिंदा दिल पंजाब के स्वर्ण मंदिर में सिखों के चौथे गुरू छ्री गुरू रामदास जी ने ये मंदिर 1577 में बनवाया था और 18 सभी में महराजा रंजीत सिंग्जी ने 750 किलो स्वर्ण अर्पन करके दर्बार साहिब को सोने से सजाया था ये अकाल तख्त है और ये है गुरुगरंद साहिब वाहे गुरुजीता खांसा वाहे गुरुजीती फतेह जो बोले सो निहान सच्छ्री अकाल हमारा अगला पाव है पुरी का जगनात मंदर जिसमें बसे हैं साक्षात भगवान श्री कृष्ण यानी जगनात बलभद्र यानी बलराम और सुभद्रा भगवान जगनात का ये मंदर सुप्रसिद्ध चाथ धहमों में से एक है और चाथ धहम की यात्रा की शुरुआत भी यहीं से की जानी है सन 1174 में कलिंग देश के राजा अनंत वर्मा ने इस मंदर का निर्मान करवाया था और तब से भगवान जगनात की रथ यात्रा पूरे विश्व में विख्यात है अब चलते हैं दक्षिर भारत के मीनाक्षी मंदर की ओर मीनाक्षी जो देवी पारवदी का रूप है उनके मंदर का ये एक हजार स्तंभों का तालान है 2525 पुराने इस मंदर के 50 मीटर उच्छे 14 गोपुरां वास्तु शिर्प के संदर्य का प्रतीप है इस मंदर में 33,000 मुटियां हैं और यहां तर्शन के लिए रोज 15,000 से भी अधिक भगता आते हैं आंध्रप्रदेश की चित्तूर की ये पहाड़ियां हमें पहुचाएंगी भारव के सबसे प्रसिद्ध मंदर तुरुपतिबाला जी के दर्शन के लिए सत्रा सौ साल पुराना ये मंदर हमारे प्राचीन तम मंदिरों में से एक है इस मंदर में संस्क्रिक, तेलगू, तमिल और कंणल भाशाओं में इतिहास बताने वाले 640 शिलालेक हैं और सत्तर हजार से भी आधिक भक्त यहां प्रति दिन श्री बाला जी का दर्शन करने आते हैं तो आईए हम भी श्री बाला जी के दर्शन करके उनका आशिवाद प्राप्त करते हैं अब इस तीर्थ यात्रा के समापन का समय आ गया है पर इसे समाप्त करने से पहले चलते हैं शिर्डी और ले लेते हैं साइं बाबा का अशुपार यही वो सौ साल पुरानी शिर्डी है हमारे साइं की शिर्डी तो अब अनुमतिते साइं बाबा के आशिवाद के साथ इस तीर्थ यात्रा का समापन करते हैं हमें आशा है कि आपकी यात्रा सभल हुई और आप हमें फिर से आपकी सेवा करने का मौका जरूर देंगे नमस्कार